नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको रेडीमेड बने बनाए गले की चौड़ाई कैसे कम करनी है ये बताऊँगी। देखिए, मेरे इस गले की चौड़ाई की है। देखिए, मेरे इस गले की चौड़ाई है साढ़े सात इंच की, और जबकि मुझे इसकी चौड़ाई कम चाहिए, मुझे इसकी चौड़ाई से पाँच इंच की चाहिए, और जब इसकी चौड़ाई है साढ़े सात इंच की। अब इसको कैसे कम करना है ये बताऊँगी। देखिए, सबसे पहले हम इसको ऐसे कपड़े को फोल्ड करेंगे। देखिए इसकी चौड़ाई, ये देखिए, ये ऐसे पौने चार इंच की आ रही है। अब मुझे इसका ढाई इंच की चौड़ाई चाहिए। आप चाहे तो तीन इंच, पौने तीन इंच, जितना भी लेना है उस हिसाब से निशान लगा लें। देखिए इस तरह से ऐसे निशान लगा के आप ये इंची टेप से इस तरह टेढ़ी लाइन खींच लें। इस तरह से ऐसे टेढ़ी लाइन खींच लें। अब इस निशान पे सिलाई लगानी है। देखिए इस तरह से यहाँ पे ऐसे सिलाई लगा लें। अब देखिए इस तरह से ऐसे सिलाई लगा लें। अब मैं आपको कपड़ा ऐसे खोल के दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से आप चौड़ाई कम करें। अब मैं इसका नाप दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से ऐसे ये मेरे ऐसे यहाँ से ऐसे कढ़ाई वाले से ऐसे सवा पाँच के करीब आ गए। अब आप इंची टेप को ये ढाई इंच पे ऐसे लगा कर जहाँ पे ये सिलाई आ रही है वहाँ पे ढाई इंच रख के आप यहाँ पे पाँच इंच पे ऐसे निशान लगा लें। इसी तरह से यहाँ पे भी ऐसे निशान लगा लें। अब इन निशानों को ऐसे मिला दें। अब जो ये निशान लगाए हैं यहाँ की तरफ ऐसे कट का निशान लगा दें। देखिए इस तरह से यहाँ पे ऐसे कट लगा दें। अब एक ऐसे एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे, इस कपड़े को ऐसे गले में लगाएंगे। देखिए इस तरह से एक कपड़े की ऐसे कटिंग कर लेंगे। अब ये मैंने जो कट लगा रखा है ये सिलाई से मिलाते हुए इस तरह कपड़े को रखेंगे और ये पिन से अटैच कर देंगे। यहाँ से भी ये इसे मिलाते हुए ऐसे पिन से अटैच कर दें। ये चारों तरफ ऐसे लगा दें। अब कपड़े को ऐसे उल्टा कर दें। ये जो उल्टी तरफ जो ये कढ़ाई आ रही है, अब यहाँ पे हम ऐसे सिलाई लगाएंगे। देखिए ये जो कट का निशान आ रहा है और ये पीछे जो कपड़ा आ रहा है इस पे ऐसे यहाँ से सिलाई लगाएंगे। सिलाई हमारी जो ये कढ़ाई आ रही है, देखिए जो ये हमारी ये कढ़ाई आ रही है इसके बिल्कुल बराबर में लगानी है। इस तरह से ये पूरे में सिलाई लगा लें। अब इसको थोड़ा ऐसे घुमाते हुए यहाँ बीच में निशान लगा के फिर इस तरह सिलाई कर लें।
अब देखिए यहाँ पे ये जो कट आ गया है, यहाँ से मेरी सिलाई पूरी हो गई। अब जो ये कपड़ा है, बीच का कपड़ा है, अब इसकी कटिंग करेंगे। देखिए इस तरह से ऐसे ये कटिंग कर ली। अब जो यहाँ पे जो गोलाई आ रही है, यहाँ पे अब कट का निशान लगाएँगे। देखिए यहाँ से अब ऐसे छोटे छोटे कट करेंगे। ये ध्यान से अपना सिलाई को बचाते हुए हमें ऐसे चारों तरफ कट देने हैं। अब ये कपड़े को ऐसे सीधा करके यहाँ से ये पिन निकाल दें। अब सवा इंच का कपड़ा छोड़ते हुए हमें बाकी एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर दें। देखिए इस तरह से ऐसे कपड़े की कटिंग कर दें। अब जो है हम ऐसे कपड़े को पलटेंगे। देखिए इस तरह से ऐसे पलट दें, चारों तरफ से ऐसे पलट दें। अब पलट के हमें जो यहाँ पे ये जो किनारी आ रही है इधर की तरफ अब सिलाई करेंगे। देखिए इस तरह से हमें ऐसे लग की सिलाई लगानी है। इस तरह ऐसे नीचे को कपड़ा देखते हुए हमें पीछे की तरफ फोल्ड करते हुए हमें ऐसे सिलाई लगानी है पूरे में। यहाँ से थोड़े ध्यान से कपड़े को लेते हुए हमें ऐसे सिलाई लगानी है। देखिए इस तरह मैंने ये पूरे में ऐसे सिलाई लगा ली। ये मेरे बिना बुकरम के भी देखो कितने अच्छे से गला बना है। अब जो एक्स्ट्रा ये धागा है ये कटिंग कर देंगे। अब देखिए ये उल्टा करके अब जो ये कपड़ा है इसको हम वैसे फोल्ड करके कच्ची सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे हमारी तुरपाई होएगी। इस तरह से ये पूरे में ऐसे फोल्ड करके कच्ची सिलाई लगानी है। ये तुरपाई करने के बाद इसे बाद में उधेड़ देंगे। देखिए इस तरह से ये सूट का गला बन गया। अब मैं सूट का बैक पार्ट लूँगी। देखिए बैक पार्ट का जो मेरा ये तीरा है ये पौने छः इंच का है और गले में जो ये कट का निशान ये ढाई इंच पे ऐसे लगा रखा है। अब मैं इसके ऊपर फ्रंट पार्ट रख के दिखाती हूँ।
देखिए, इस तरह से आप फ्रंट पार्ट रखे। देखिए, ये मेरा ये ढाई इंच पे ऐसे कट पे ऐसे रख दिया और यहाँ मेरा ये तीरा है, यहाँ पे इधर सिलाई करेंगे। अब देखिए, मैं इसे नाप के दिखाती हूँ। देखिए, ये भी मेरा ऐसे पौने छः इंच का इस तरह से आ गया है। या फिर मैं आपको इस तरह से भी दिखा सकती हूँ। देखिए, खोल के खोल के इस तरह से रखिए। देखिए, ये मेरा ये पाँच इंच का तैयार गला आ गया। इस तरह से आप कोई भी गले की चौड़ाई कम कर सकते हैं। अगर।